हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल जेएमडी फैमिली ब्लॉग में। ये मेरी थोड़ी पुरानी वीडियो है बट मुझे बहुत पसंद है, इसलिए मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। ये हम लोग घर से निकले हैं माता रानी के दर्शन के लिए, बडकी माई के दर्शन के लिए, जो आपने थंबनेल टाइटल पे देखा है। ये मेरे हस्बैंड हैं, अनमोल है, मैं हूँ, मेरी बहन राधिका है, मेरी भाभी, मम्मी, भाई, मतलब सब लोग हैं। कुछ लोग बाइक से हैं, कुछ लोग मतलब गाड़ी में बोलेरो है, तो मतलब ज़्यादा लोग नहीं आ पाए हैं, तो कुछ लोग बाइक से आए हैं। तो हम सब निकले हैं दर्शन करने के लिए। और मतलब आप लोग मेरी फैमिली से, जेएमडी फैमिली ब्लॉग पे आप लोग मेरी पर्सनल फैमिली से अभी तक नहीं मिले। वैसे आप सब मेरी फैमिली हैं, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन ये भी मेरी छोटी सी फैमिली है, छोटी नहीं बहुत बड़ी फैमिली है। बट मैं आपको एक बार पर्सनल सब किससे मिलवाऊंगी, पर थोड़ा इंतज़ार कर लिए, तब तक आप मिल लीजिए जितने लोग मिल रहे हैं। तो मंदिर से निकले, घर से निकले थे, दो घंटे का सफ़र करके हम लोग मंदिर पहुँचे हैं। और यहाँ चल रही है कथा, क्योंकि आज हम लोग बाबू का करवाने आए हैं मुंडन। मेरा एक ही भाई है, एक भाभी है, और अभी तो मतलब प्रेजेंट टाइम में मेरी एक और भतीजी आ चुकी है, लेकिन उस टाइम जब ये वीडियो मैंने रिकॉर्ड की थी तब मेरा भतीजा अकेला ही था। और यहाँ कथा चल रही थी और यहाँ ये लोग बैठ के पार्टी कर रहे हैं, कोल्ड ड्रिंक और नमकीन वगैरह लेके आए, चिप्स, कुरकुरे, कोल्ड ड्रिंक, इस तरह बैठ के ये सब खा रहे थे। और यहाँ चल रही है सत्यनारायण भगवान की कथा। ये जो मतलब पंडित जी हैं ना, ये एल आई सी एजेंट भी हैं। ये मुझे वहाँ बैठे बैठे एल आई सी के बारे में बहुत कुछ सजेस्ट कर रहे थे। और यहाँ मैं बना रही हूँ गर्मा गर्म पूड़ी। कोल्ड ड्रिंक अनमोल ने पानी में रखा है, क्योंकि मैं ज़्यादा ठंडी चीज़ें खाती हूँ तो मेरा गला ख़राब हो जाता है, तो उसको पानी में रखा गया कि वो नॉर्मल हो जाए ताकि मैं उसे पी सकूँ। तो यहाँ मैं हलवाई बन के बैठी हूँ, मैं बना रही हूँ हलवा पूड़ी और सब्ज़ी। जो हलवा पूड़ी माता रानी को भोग भी लगाया जाएगा और मतलब हम सब भी खाएंगे प्रसाद के रूप में। और यहाँ कथा पूरी हो गई है। कथा पूरी होने के बाद अब होने जा रहा है बाबू का मुंडन। बाबू किसी के पास रुक नहीं रहा था, तो वो भाई लेके बैठा है बाबू को। बाबू बहुत ज़्यादा रो रहा था, डर रहा था बाबू। बाबू का नाम है हार्दिक, ये मेरा भतीजा है, इकलौता भतीजा है ये मेरा, एक ही भाई है मेरा। और मैं इसके बालों को गीला कर रही थी। बाबू उस बंदे को हाथ लगाने दे ही नहीं रहा था, जो नाई है, जो कटिंग करने के लिए भाई आया है, उसको हाथ नहीं लगाने दे रहा था। तो मैं उसको बहुत मतलब बहला फुसला रही थी। और मैंने ये आंचल फैलाया है बाबू के बाल रोकने के लिए, क्योंकि जब मतलब बच्चों का मुंडन होता है तो बुआ उनके बाल रोक लेती हैं और उनके बाल को मतलब नीचे नहीं जाने दे। ये बाबू ब्लो कर रहा था, तो भाई ने उसको साफ़ किया है। बहुत मतलब बहुत ही ज़्यादा रो रहा है, आप देख सकते हैं बाबू कितना ज़्यादा रो रहा है। और डर भी रहा था, उसको डर लग रहा था कहीं लग ना जाए उसके सिर में। फिर भाभी ने मतलब बाबू को फीड किया, तब जाके बाबू ने जैसे तैसे मुंडन करवाया। वो मान ही नहीं रहा था, बहुत ज़्यादा रो रहा था। हम लोग भी डर रहे थे कहीं इसको लग ना जाए, लेकिन वो मान ही नहीं रहा था। लेकिन फिर भी जैसे तैसे हो गया। मतलब भाभी ने जब उसको दूध पिलाना शुरू किया तब वो थोड़ा चुप हो गया और थोड़ा वो सो भी गया था, और तब जाके उसका मुंडन जाके पॉसिबल हो पाया था। तो यहाँ बाबू का मुंडन हो रहा है। बाबू का बाल मैंने आंचल में रोका है और ये सारे बाल हम मतलब एक आटे की गोली बना के उसमें रखेंगे और उसके बाद ये हम माता जी को चढ़ाएंगे। क्योंकि जब भाई की शादी हुई थी तब हम यहाँ भाभी में मतलब मम्मी यहाँ एक बार आई थी तो उन्होंने भाई की शादी के लिए विश किया था कि भाई की अच्छे से शादी हो जाए तो वो यहाँ लेके आएंगी, भाई भाभी दोनों को दर्शन कराएंगी। तो जब भाई की शादी हो गई तब मैं यहाँ आई थी तो मैंने कहा कि अगर मेरा भतीजा हो जाए तो मैं यहाँ भतीजे का मुंडन करवाऊँगी। तो भगवान ने ठीक नौ महीने में ही हमारी ये विश पूरी कर दी थी, तो हम लोग यहाँ मुंडन करवाने लेके आए हैं। ये मतलब भाई भाभी सबने मतलब मेरे आंचल में पैसे डाले हैं, मुंडन में डालते हैं जो पैसे वही पैसे डाले। ये बाबू का सेकंड टाइम मुंडन हो रहा है, फर्स्ट टाइम मुंडन हुआ तब मैं नहीं जा पाई थी। ये तुड़न है, वो मुंडन था, ये तुड़न है और ये सेकंड टाइम हो रहा है तो मैं आई हूँ। तो अभी यहाँ है। आप सोच रहे होंगे मतलब मेरे भतीजे का मुंडन है, मैं इतनी सैड और इतनी सिंपल क्यों हूँ। ये सब बहुत मतलब बहुत पुरानी वीडियो है और उस टाइम बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी लाइफ में, है तो वो मैं कभी और आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। अभी ही इस वीडियो को एंजॉय कीजिए आप सब और माता रानी के दर्शन करिए। बड़की माई की बहुत ज़्यादा मान्यता है, ये माता रानी खुद से निकली हैं, मतलब यहाँ अपने आप से पिंडी रूप में ये समाई हैं। इनकी मतलब बहुत बहुत ही ज़्यादा मान्यता है यहाँ, मतलब जिसको कोई भी प्रॉब्लम हो, भूत प्रेत वाली और भी मतलब बहुत तरह की ही। बाकी माता रानी के देखिए अनेक नाम है, अनेक रूप है, वो हमारी मर्जी हम उन्हें किस रूप में मनाते हैं, किस रूप में देखते हैं, वो हमारी अपनी मर्जी होती है। और ये देखिए फाइनली बाबू का मुंडन हो गया, तो वो बार बार अपने सिर पे हाथ फेर रहा था, उसको बाल दिख नहीं रहे थे ना। अभी देखिए मुझे चिढ़ा रहा है, मैं उसको चिढ़ा रही थी तो वो मुझको चिढ़ा रहा है। मैंने कहा तुम्हारे बाल कहाँ गए। अब ये लेके बाबू को खड़े हैं, बाबू इनके साथ खड़ा है, पीछे सरवन भैया मेरी बहन के जो हस्बैंड हैं वो खड़े हैं। और ये बाबू मुझे लगातार चिढ़ाए जा रहा था, उसके सिर पे बाल नहीं है इसलिए वो बहुत ज़्यादा परेशान हो रहा था और सब लोग उसके मज़े ले रहे थे। अनमोल भी उसके टाट को छेड़ रहा था। और ये सगुन है मेरी बहन की बेटी, ये प्रिंस है और ये मेरी मम्मी है। और ये मतलब मम्मी फोटो मतलब हम लोग मेले के लिए निकले थे, दर्शन करने जा रहे थे, तो ये सारी मैंने जहाँ मैं प्रसाद ले रही थी वहाँ मैंने ये थोड़ी सी वीडियो रिकॉर्ड की थी। बहुत ज़्यादा धूप थी और गर्मी का टाइम आप देख सकते हैं, हैं तो गर्मी इतनी भयंकर है, तो इतनी गर्मी में मतलब कहीं आना जाना ये सब सब। और जानते हो उस टाइम मुझे ना स्क्रीन पे दिख नहीं रहा था कि रिकॉर्डिंग कैसी हो रही है। यहाँ बहुत सारे सामान थी, बिंदी, सिंदूर, नेल पेंट, मतलब अनगिनत चीज़ें थी और लोग बहुत चाव से ख़रीद भी रहे थे। वो अलग बात है कि मुझे इन सब चीज़ों में थोड़ा कम इंटरेस्ट होता है, मैं मतलब इस तरह की चीज़ें नहीं खरीदती हूँ, बहुत लिमिटेड चीज़ें ही मैं खरीदती हूँ। और जब मैं वहाँ से आई ना तो यहाँ आम के पेड़ थे, इतने सुंदर सुंदर इसमें आम लगे थे। वैसे मैं खट्टी चीज़ें खाती नहीं हूँ और आम वगैरह भी नहीं खाती, मुझे नहीं कुछ खास पसंद है, लेकिन ये पेड़ में इतना सुंदर लग रहा था ना कि मन कर रहा था इन सबको आंखों में भर ले, बस इनको छोड़ के जाना, इनको लेके चल या फिर इन्हीं के साथ यहीं रह जा। इतने सुंदर सुंदर आम थे, इतने गुच्छे गुच्छे लगे हुए थे आम। और सबसे बेस्ट बात जो थी ना, वो एकदम नीचे नीचे भी थे, बहुत नीचे थे, इतने नीचे थे ना कि मैं उन्हें अपने हाथों से टच कर सकती थी। और जबकि मेरी हाइट इतनी ज़्यादा नहीं है, पाँच एक की मेरी हाइट है, लेकिन फिर भी मैं इसको बहुत आराम से मतलब इसको अपने हाथों से टच कर पा रही थी। और ये लॉकडाउन के टाइम की वीडियो है, इस वजह से यहाँ मतलब भीड़ नहीं है, बिल्कुल भी भीड़ नहीं है, बहुत कम लोग यहाँ हैं, वरना यहाँ बहुत बड़ा मेला लगता है, बहुत ज़्यादा भीड़ होती है, यहाँ मतलब खड़े होने की भी जगह नहीं मिलती है। लेकिन हम मतलब कोरोना काल की वजह से यहाँ भीड़ मतलब नहीं थी, ना के बराबर थी। बहुत जिसकी भाई इमरजेंसी थी, जो बहुत ज़्यादा ज़रूरत में थे, वही लोग आ रहे हैं। देखिए कितने सारे आम लटक रहे हैं, गुच्छे गुच्छे आम है, मन करा इनका बस अभी अचार बनाने बैठ जा, लेकिन नहीं, मुझे मतलब ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं होता है, लेकिन ठीक है। अरे ये एक पेड़ था ना, इस पे फूल लगे हुए थे रेड रेड, इतने सुंदर ये फूल भी लग रहे थे, मतलब वहाँ का पूरा माहौल बहुत अच्छा था, बहुत खुशी मिल रही थी मुझे वहाँ जाके। और इतनी ज़्यादा वहाँ सफाई थी ना जिसकी कोई हद है एकदम। देखिए आम के गुच्छे देखिए, है ना, मन कर रहा है ना बस गुच्छों को तोड़ लूँ, लेकिन नहीं, किसी चीज़ को कोई चीज़ पसंद आए तो उसे नुकसान नहीं पहुँचाते हैं ना। तो बस मैंने भी इसका कुछ भी तोड़ा नहीं है, एक भी आम मैंने तोड़ा नहीं है। बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे आम तोड़े हैं। ये देखिए मैं इसको अपने हाथों से टच कर रही हूँ, मैं धरती पे खड़ी होकर इसको टच कर पा रही हूँ, जबकि इसमें पाँच फीट एक इंच की मेरी हाइट है, लेकिन फिर भी मैं इसको छिपा रही थी। देखिए कितने नीचे नीचे थे। और ये मैं आपको ग्राउंड दिखा रही हूँ, कितना बड़ा ये ग्राउंड है, बहुत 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 बड़ा ग्राउंड है। ये मंदिर का काम बहुत दिनों से चल रहा है। जब मैं एक डेढ़ साल पहले भी यहाँ आई थी, जब भी काम चल रहा था, अभी भी काम चल रहा है और अभी मतलब आज भी वहाँ काम चल रहा है। और बहुत ज़्यादा मतलब अच्छा मंदिर है, बहुत मतलब भीड़ तो बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन अभी प्रेजेंट टाइम में इतनी भीड़ नहीं है, बहुत कम लोग हैं, इक्का दुक्का लोग हैं। लेकिन जब मैं भाई की शादी में आई थी तब यहाँ बहुत ज़्यादा भीड़ थी, बहुत सारे लोग थे। और इस मंदिर का नाम है badki mai mandir। और इस ये स्थित कहाँ है, ये जो पंडित जोतिया में स्थित है। और ये मतलब बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध है, वहाँ के लोग बहुत ज़्यादा इस चीज़ की मान्यता करते हैं। और आप लोग भी यहाँ आ सकते हैं। और यकीन मानिए, अगर सच्चे मन से कोई भी मुराद मांगी जाए माता रानी से ना, वो कभी खाली नहीं जाती। और मैंने मांग के देखा है, मैं आजमा के बोल रही हूँ। अभी लोग कहते हैं ना कैसे मान ले, तो मैं खुद मैंने एक नहीं दो बार नहीं तीन बार यहाँ आके देखा है और जो जो मांगा है वो सब कुछ पाया है। तो आप लोग भी यहाँ आ सकते हैं, बस अपने मन की श्रद्धा के हिसाब से मांगना चाहिए और अच्छी नीयत से अच्छी चीज़ मांगनी चाहिए। माता रानी वो सब कुछ पूरा करती हैं, सबको देती हैं। ये सब देखिए दोपहर का टाइम हो चुका है, तो ये दोपहर में सब लोग यहाँ जो बैठी हैं ना, ये सब मतलब भूत प्रेत और पता नहीं अनेकों प्रॉब्लम की वजह से जो परेशान रहती हैं, वो उस तरह के लोग हैं। लेकिन माता रानी की अपरंपार कृपा है, हमारे घर में किसी की ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। और कुछ हद तक तो मैं मतलब इन सब चीज़ों में देखिए ट्रस्ट भी नहीं करती हूँ ज़्यादा, मुझे ये सब लगता है ये सारी मेंटल प्रॉब्लम की वजह से कुछ प्रॉब्लम है इनकी, बाकी मैं कुछ कह भी नहीं सकती। देखिए जिस चीज़ की ज़्यादा जानकारी नहीं हो ना, उसके बारे में ज़्यादा बोलना भी नहीं चाहिए, तो वो सॉरी।
मुझे नहीं ये सब ज़्यादा पता है। और ये देखिए कितनी सुंदर फ़ोटो है, ये लेके आई हैं, एक आंटी हैं, ये पूजा कर रही थी तो ये फ़ोटो लेके आई थी। और ये देखिए ये मतलब इस तरह बहुत सारी औरतें यहाँ इस तरह कर रही थी। और ये देखिए ये जो पंडित जी हैं ये पहले एक लेडीज़ थे और इन पे किसी ने बुरी नज़र डाली और माता रानी ने, इन्होंने विश मांगा माता रानी से खुद की आप मुझे चेंज कर दीजिए जेंट्स में। ये माता रानी है, पिंडी रूप में यहाँ रहती हैं और माता रानी ने इनकी विश पूरी की है। अब ये एक जेंट्स के रूप में रहते हैं, जबकि ऐसा मैंने सुना है, देखिए मुझे भी ज़्यादा बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं है, लेकिन हाँ इस मंदिर की मान्यता बहुत है। मैं यहाँ तीसरी बार आ चुकी हूँ और मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा यहाँ आके, बहुत खुशी मिली, बहुत शांत माहौल है। और अभी आप देख सकते हैं मम्मी आई हैं पूजा करने, मम्मी भाई भाभी सब लोग यहाँ आए। हम यहाँ पहले ही आ चुके हैं, हम पहले ही पूजा करके जा चुके हैं। मम्मी भाई भाभी और बाबू ये लेट आए हैं मुंडन कराने के बाद, और हम लोग पहले यहाँ आके पूजा कर गए थे। उसके बाद हमने कोल्ड ड्रिंक नाश्ता वगैरह किया था। उसके बाद मैंने ये हलवा पूड़ी जो भी बनाया था ये सब कुछ मैंने बाद में बनाया था। मतलब पहले हम लोग मतलब घर से बस ऐसे ही नहा धो के निकल आए थे, हमने कुछ खाया पिया नहीं था। यहाँ आके हम सबको भूख लगी थी तो हम सब सोचते थे दर्शन करके ही खाए पिए, तो इसलिए हम लोग पहले आके दर्शन कर गए थे। अब भाभी और भाई कथा सुन के मुंडन करवा के उसके बाद यहाँ आए हैं। यहाँ प्रसाद चढ़ाएंगे, बाबू का जो बाल उतरा है वो बाल चढ़ाएंगे, माता रानी का आशीर्वाद लेंगे और उसके बाद हम सब यहाँ से जाएंगे। और उसके बाद भाई भाभी के यहाँ खाना, मतलब भाई भाभी ने अभी तक कुछ नहीं खाया, खाना किसी ने नहीं खाया, लेकिन चाय पानी कोल्ड ड्रिंक इस तरह हम सब ने ले लिया है। और यहाँ बहुत शांति है, आप देख सकते हैं कितनी सुंदर और कितना स्पेस है, बहुत ही ज़्यादा खुला जगह है, बहुत बड़ी जगह है। आप वैसे भी नॉर्मली यहाँ आकर एक दो घंटे बैठेंगे ना, इतनी शांति, इतना सुकून है ना, जैसे पता नहीं क्या है यहाँ, मुझे नहीं पता, बट बहुत रिलैक्स मिलता है यार, आपका दिमाग पूरी तरीके से शांत हो जाता है। आप एक बार ना यहाँ आके ज़रूर देखिएगा, ये बहुत अच्छा मंदिर है और बहुत अच्छी मान्यता भी है इनकी। और मंदिर कोई भी हुआ बहुत ज़्यादा सुकून मिलता है मंदिर में जाके। नब्बे परसेंट नहीं, नाइन्टी नाइन भी नहीं कहूँगी, one hundred and one percent and यहाँ आप लोगों को बहुत ज़्यादा सुकून मिलता है। जो भी यहाँ आते हैं वो सब बहुत खुश है। ये माता रानी की पिंडी है, देख लीजिए, माता रानी पे अभी चुनरी उड़ाई गई है, ढक चुके हैं। और यहाँ तीन टाइम झाड़ू पोछा होता है, एक बार सुबह, एक बार दोपहर में, एक बार शाम में। और यहाँ जो सेवक मतलब जो आए हैं दर्शन करने, ये सब लोग यहाँ झाड़ू पोछा करते हैं। जो कच्ची मिट्टी है ना कुछ, उनको तो वो मिट्टी घोल के लीपते हैं, और जो मतलब फर्श वगैरह है वो सब पोछा जाता है। और कितना सुंदर ये सब, जब मैं फर्स्ट टाइम आई थी जब ये इतना नहीं बना था, अभी आप देख सकते हैं ये कितना सुंदर बन चुका है। इसकी डिज़ाइन डेकोरेशन मतलब बहुत ही अलग हो चुका था। पहले जब मैं फर्स्ट टाइम आई थी उससे अब ये बहुत चेंज हो गया है। और जब मतलब बड़े पापा बड़ी मम्मी ने यहाँ देखा था तो ये और भी ये देखिए घंटी बजे हैं, बहुत सारी घंटी आप लोगों ने अपनी अपनी मान्यता के हिसाब से लगाई, तो मैं ये सारी घंटी मतलब आपको टच करके दिखा रही हूँ।
हूँ तो मतलब बहुत अच्छी लग रही थी मुझे इन घंटियों की आवाज़ बड़ी प्यारी लग रही थी, एकदम टन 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 बज रही है। बट मैंने इसमें से वॉइस निकाल दी है क्योंकि बहुत ज़्यादा शोर शराबा था तो मुझे लगा शायद आप लोग डिस्टर्ब हो जाएंगे। ये देखिए यहाँ लिखा गया है कोटी बड़की माई कोटिया, मतलब ज्योतिया पंडित लिखा गया है इस पर। और ये पंडित जी हैं और ये माता रानी का हाँ, मतलब सब कुछ लिखा गया है कि माता रानी कहाँ हैं कैसे हैं। अगर आप सब यहाँ आना चाहें तो आप इसे देखकर आ सकते हैं। टोला पंडित जोतिया यह यहाँ का एड्रेस है। ये गोरखपुर ज़िले में पड़ता है, यानी यूपी गोरखपुर ज़िले में पड़ता है ये। और ये फरेंदा जाने वाले रास्ते से और पहले पड़ जाता है, उसी रास्ते में ही जाके पड़ता है। इसका ये ग्राउंड देख लीजिए, मंदिर बीचों बीच है, चारों तरफ से इसमें बहुत सारी जगह है। अगर आप सबको यहाँ आना है तो ज़रूर आएँ और वीडियो पसंद आई है तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें। जय माता दी।